We are heroes tonight.
हेलो गाइस, स्वागत है आपका। तो जैसा मैंने अपनी स्टोरी में बोल दिया था वैसे ही एग्जैक्ट टाइम में ट्रेलर आ गया, लेकिन यार मैं ब्रेकडाउन नहीं करने वाला, मैं बस मेन मेन डिटेल्स और ट्रेलर का हल्का फुल्का रिव्यू टाइप ही करने वाला हूँ, लेकिन ये वर्थ इट होगा तो वीडियो में बने रहे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो गाइस चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यार देखो, Black adam का ट्रेलर बहुत ही ज़बरदस्त है। आखिर उसमें अपने ड्वेन जॉनसन यानी कि रॉक बॉटम वाले द रॉक है, जो एकदम ही हरामी और एक डेडली एंटी हीरो है। ऊपर से मूवी पीजी थर्टीन होने वाली है, लेकिन उसकी फुल लिमिट पर चली जाएगी मूवी। आखिर Black adam यहाँ इसे पकड़कर राख में बदल देता है या इसे इतने ऊपर उछाल चुका है, थोड़ा बहुत खून दिखा जो बताता है कि क्यों literally Black Adam badass anti hero ही होगा जैसा वो कॉमिक्स में है। ऊपर से यहाँ उसकी ओरिजिन पर बहुत फोकस किया गया है, जहाँ उसकी बैक स्टोरी की सीन्स है जो क्लियरली वो खुद नरेट कर रहा है। ऊपर से मूवी में जगह जगह बहुत केओस है जो एक्चुअली में होना भी चाहिए। आखिर Black Adam एंटी हीरो भी कम और एक मर्सीलेस विलेन ज्यादा है, जिसने कॉमिक्स में बेलिया नाम के एक पूरे नेशन को ही डिस्ट्रॉय कर दिया था। तो आप समझ जाइए कि मूवी क्या तक दिखा सकती है। साथ ही यहाँ ये ट्रेलर फिलहाल क्लियर करता है कि ये मूवी एक लार्जर ऑडियंसेस को अट्रैक्ट करने के लिए मूवी को फनी या लाइट टोन में प्रेजेंट बिल्कुल फिलहाल तो नहीं कर रही है। वेल, मूवी में एटम, साइक्लोन, हॉकमैन और डॉक्टर फेट भी प्रेजेंट है, जो मूवी को और भी स्ट्रॉन्ग और सुप्रीम बनाते हैं, जहां उनकी कॉस्ट्यूम्स लिटरली बहुत ही स्ट्रॉन्ग, शाइनी और किलर दिखी। ऊपर से डॉक्टर फेट की मैजिकल पावर्स जो उसके हेलमेट में है या उसका Black adam की फ्यूचर को देखने वाली बात कहना कहीं ना कहीं मे भी एक इशारा है कि at the end Doctor Fate versus Black Adam देखने को मिल जाए, जो शायद ये सीन हो भी सकता है। आखिर डॉक्टर फेट ही तो कुछ टक्कर दे पाएगा अपनी रियलिटी अल्टर पावर्स से, क्योंकि Black adam तो सुपरमैन लेवल की पावर्स होल्ड करता है, जिसका डॉक्टर फेट का कैरेक्टर भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। ऊपर से इजिप्शियन ओरिजिन्स की तरफ ट्रेलर जाते हुए दिखी, जो सही भी है। Well trailer overall Black Adam पर बहुत ही फोकस्ड है और मे बी उसे चॉइसेस मिले कि वो गुड और बैड में से खुद के लिए चूज कर सके। और मुझसे पूछो तो मैं पर्सनली बैड ही देखना पसंद करूंगा Black adam को, और अपने कंधाक के लिए गुड, जिसका वो कॉमिक्स में हीरो भी होता है और उसका ये स्टैचू जो उसे ऑनर करने के लिए बनाया हो मे बी उसके कैद होने के पहले। और at the end of the movie एक पोस्ट क्रेडिट दिखाया जाए जहां कोई सुपरमैन से मदद मांगने को जाए Black adam को हराने के लिए। आखिर रॉक भैया खुद सुपरमैन के अगेंस्ट अपने कैरेक्टर Black adam को देखना चाहते हैं। और मैंने तो इस वीडियो में प्रिडिक्शन बनाई भी थी कि Black Adam versus Superman देखने को मिले, और ये नहीं भी मिले तो ये तो गारंटी है कि Shazam vs Black Adam देखने को पक्का तीसरी सीक्वल में मिलेगा, जहां शज़ाम रूमर्स के मुताबिक Shazam Fury of the Gods के पोस्ट क्रेडिट में Black adam देखने को मिले।
अब देखिए वार्नर ब्रदर्स में भी हलचल मची है, नया चेयरमैन और कई नए नए डिसीजन मेकर्स आए हैं जो लिटरली सभी को साइड करके हेनरी कैविल के सुपरमैन को सामने लाने की बात के साथ कनेक्ट होते हुए रूमर्स में जुड़ चुके हैं। ऊपर से अभी ब्लैक एडम भी जोरों शोरों से हल्ला मचा रहा है, तो क्या पता सच हो जाए। साथ ही ओरिजिन कॉमिक्स की तरह ही बिल्कुल एक्यूरेट नहीं है, जहां यहाँ बोला गया है कि उसका बेटा अपना सेक्रीफाइस देता है। ऊपर से अमन भी दिखता है, जिसकी ही प्योरनेस को देखकर शज़ाम विजर्ड अपनी पावर्स उसे देता है जिसने बिली को पावर्स दी थी, और ब्लैक एडम एट लास्ट अमन को मार देता है क्योंकि उसे लगता था कि अमन की अच्छाई से शायद कांधाक को फ्री नहीं किया जा सकता। यहाँ तक कि शज़ाम के बीच में आने पर वो पूरी शज़ाम फैमिली को मार देता है और मुश्किल से शज़ाम वाला विजर्ड बचता है जो एट लास्ट ब्लैक एडम को रोक कर उसे कैद कर देता है। और शज़ाम वन में क्लियरली ऐसा होता हुआ भी दिखा, वैसे फर्स्ट लुक में दिखा भी था जहाँ ब्लैक एडम को आईएसएस फ्री करती है और न्यू अर्थ टाइमलाइन में यानी कि न्यू 52 कॉमिक्स में आईएसएस ब्लैक एडम से शादी भी करती है। लेकिन यहाँ शिरुता इलेक्ट्रॉनिक्स का भी नाम दिखता है जो कॉमिक्स में ब्लैक एडम की वाइफ का नाम था, जिसके बाद कंधाक का कैपिटल का नाम भी पड़ा। तुम्हें भी आईएसएस उसकी दूसरी लव इंटरेस्ट मॉडर्न टाइम्स की दिखाई जाए या आईएसएस ही पास्ट में भी एडम की वाइफ थी, जैसा वो तीन बार अलग अलग फॉर्म में दिखी ट्रेलर में, और ये उसका रीबर्थ हो। तो गाइस ट्रेलर मूवी में क्या होने वाला है इस बात को फिलहाल सस्पेंस बनाई हुई है जो कुछ भी रिवील नहीं कर रही। लेकिन I guess कि ब्लैक एडम का एट लास्ट जेएसए यानी जस्टिस सोसाइटी ऑफ अमेरिका से फाइट होगा, जिससे उसे शज़ाम के अगेंस्ट जाने के लिए या फिर सुपरमैन के अगेंस्ट के लिए बिल्डअप प्रॉपरली दे सके। अब देखिए बहुत सारे रीशूट्स किए हैं रॉक भैया ने, तो क्या पता वार्नर ब्रदर्स को हेनरी की रिटर्न के लिए मना लिया हो। अब देखो कुछ भी हो सकता है। रॉक भाई 2007 से ही इस रोल को अपने हाथों में बांध कर चले हैं, तो आगे आप समझदार हैं कि ड्वेन जॉनसन की पहुंच कहां तक है। लेकिन यार देखो यहाँ दो चीज़ें जो ब्लैक एडम की बहुत अलग है, वो एक तो उसकी एक्सेंट जैसा most of the animated shows और मूवीज़ में दिखा, और उसका कुछ ऐसा हेयर स्टाइल। हाँ वरना यार ये देखो जहाँ ये ब्लैक एडम कम और रॉक का फील ज़्यादा दे रहा है, लेकिन तब भी अगर स्टोरी तगड़ी है और एंडिंग ज़बरदस्त हो तो ये सब गए तेल लेने। एट दी एंड हाँ मैं एक्साइटेड हूँ खास करके पोस्ट क्रेडिट्स के लिए भी कि क्या शज़ाम को टीज किया जाएगा या फिर नेक्स्ट क्या देखने को मिले, और मे बी सुपरमैन का स्टंट डबल को ही टीज कर दिया जाए। तो गाइस ये थी मेरी पॉइंट्स और हल्के फुल्के डिटेल्स की बात ब्लैक एडम के ऊपर। वेल देखो ब्लैक एडम कितना पावरफुल है, डॉक्टर फेट कितने पावरफुल है, ये वीडियोस आगे लाऊंगा मैं अलग अलग करके, तो भाई मिस मत करना। ऊपर से आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही comment करके बताएं आपको ट्रेलर कैसा लगा और आपको रॉक ब्लैक एडम लगा या ब्लैक एडम दिखा ही नहीं बस रॉक रॉक ही लगा, और आप कितने एक्साइटेड हैं मूवी के लिए। और ऐसे ही ऑसम और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो गाइस मिलते हैं बहुत जल्द अगली वीडियो में। This is your captain signing off, take care, bye bye.